अगर आपने बैंक से कर्ज लिया है और किश्त चुकाने की चिंता में डूबे हुए हैं तो रिजर्व बैंक एक बार फिर राहत पैकेज लेकर आया है, यानी फिर से moratorium की सुविधा। moratorium मतलब किश्त चुकाने के लिए वक्त की मोहलत। हालांकि moratorium की सुविधा देना अब भी बैंकों के हाथ में है। यदि बैंक चाहे तो ग्राहक को किसी किश्त चुकाने में राहत दे सकता है। तो moratorium से कैसे मदद मिल पाएगी? लोन लेने वाले वो लोग जो पहले moratorium में फायदा नहीं उठा पाए, अब लाभ उठा सकेंगे। पहले वाले अपने moratorium पीरियड को बढ़वा सकेंगे। छोटे और मध्यम वर्गीय व्यवसायों और एमएसएमई जिनके पास 25 करोड़ रुपए तक का कुल एक्सपोजर है, उनको इसका फायदा मिलेगा। पिछले बार का moratorium दो साल तक के लिए था, जो दिसंबर 2020 में समाप्त हो गया। अभी के लिए 30 सितंबर 2021 तक आवेदन कर सकते हैं।
Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, कल moratorium के लिए अनाउंसमेंट हो चुका है और आरबीआई ने डिक्लेरेशन दे दिया है, बट अभी भी काफ़ी कस्टमर्स ऐसे हैं जिनको कि काफ़ी कन्फ्यूजन है moratorium के बारे में लेके। तो दोस्तों, आज का ये हम जो Video बना रहे हैं ये इसीलिए बना रहे हैं कि इसमें हम लोग एक आर्टिकल को कवर करेंगे जो कि बिजनेस का ही आर्टिकल है, जो कि moratorium के बारे में काफ़ी कुछ कन्फ्यूजन आपकी क्लियर, अ, दूर कर देगा और आपको हेल्प करेगा कि इसमें क्या चीज़ आपको कैसे मिल सकती है। तो चलिए दोस्तों, Video स्टार्ट करते हैं। Video स्टार्ट करने, अ, Video स्टार्ट करने से पहले दोस्तों बोलना चाहूँगा, चैनल बनाए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी Video को like करें। चलो दोस्तों, Video कवर कर लेते हैं। दोस्तों, इस Video का लिंक भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा चैनल के, अ, न्यूज़ के, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन तो आप उसको एक बार जाके इसको फिर से पढ़ लीजिएगा पूरा ऊपर। चलो दोस्तों, न्यूज़ स्टार्ट करते हैं। अ, न्यूज़ छपी दोस्तों दैनिक भास्कर में। दूसरी बार किस्त भरने से मिली राहत, बैंक से लोन लिया है, जानिए कैसे मिले moratorium से मिला मदद, 30 सितंबर तक करना होगा अप्लाई। भारतीय रिजर्व बैंक ने कर्जदारों को 30 सितंबर 2021 तक का समय दिया है ताकि वे अपने लोन की रिस्ट्रक्चरिंग के लिए बैंक से संपर्क कर सकें। एक बार जब आप नए moratorium के लिए आवेदन करते हैं तो बैंक को सभी शर्तें को पूरा करने पर 90 दिनों के भीतर इसे लागू करना होगा। यह बैंकों के ऊपर है कि वे इस, इसको आपका लाभ देंगे या नहीं देंगे या फिर किस तरह देंगे। लोन पर moratorium आपका अधिकार नहीं है, यह बैंक की एक सुविधा है जो कि बैंक आपको देगा। पिछली बार moratorium को लेकर सुप्रीम कोर्ट तक लड़ी, अ, लड़ाई चली थी बैंकों की, सरकार के और ग्राहकों के बीच। कोरोना की दूसरी लहर में एक बार फिर रिजर्व बैंक ने अचानक राहत पैकेज लाकर चौंका दिया है। हालांकि इसमें कुछ खास फायदा नहीं नजर आ रहा है। रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने इसी राहत पैकेज में अगर आपने बैंक से लोन लिया है तो उस पर moratorium की सुविधा शुरू करने के लिए बैंकों से कहा है। हालांकि यह बैंकों के ऊपर है कि वे आपको इसका लाभ देंगे या नहीं देंगे या फिर किस तरह देंगे, ये टोटली उन्हीं के ऊपर निर्भर करता है। हम बताते हैं कि आपको इस moratorium से कैसे लाभ और मदद मिल पाएगी। आरबीआई ने महामारी के कारण देश भर में लॉकडाउन के कारण होने वाली दिक्कतों से उबरने के लिए 2 साल तक के loan moratorium की घोषणा पहली बार की थी। अब कर-, जान लेते हैं moratorium की क्या बात, प्रमुख बातें थी। लोन लेने वाले वे लोग जो पहले moratorium में इसका फ़ायदा नहीं उठा पाए थे, अब वे इस दूसरे ऑफर में फ़ायदा उठा सकेंगे। पहले वाले अपने moratorium पीरियड को बढ़ा, बढ़वा सकेंगे।
अगर आपने पहले ले रखा है तो। जानिए किसे फ़ायदा होगा। व्यक्तियों मतलब इंडिविजुअल्स, आम लोगों को और छोटे व्यवसायों और एमएसएमई जिनके पास 25 करोड़ रुपए तक का कुल एक्सपोजर है और जिन्होंने पहले के रिस्ट्रिक्शन से कोई लाभ नहीं उठाया है या शायद उन्हें नहीं मिल पाया है, जिन्हें जिन्हें इकतीस मार्च 2021 तक स्टैंडर्ड लोन के रूप में क्लासीफाई किया गया था, वे रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 के तहत इसके लिए योग्य होंगे। तो पहले सवाल लेते हैं कस्टमर का ही जो उनके मन में आएगा, क्या मैंने पहली बार moratorium लिया था तो क्या मुझे फ़ायदा मिलेगा? तो इसका जवाब है जी हाँ। जिन लोगों ने पहली बार इसका फ़ायदा उठाया है उनको भी इसका लाभ मिलेगा। जिन कर्जदारों ने पिछले साल पहले moratorium का लाभ नहीं उठाया था वे भी इसका फ़ायदा ले सकते हैं। पिछली बार का moratorium दो साल के लिए था। अब अगला सवाल ले लेते हैं। पहली बार moratorium बहुत से लोगों ने नहीं लिया है। कई व्यक्तिगत कर्जदार हैं जिन्होंने इस loan moratorium का विकल्प पहली बार नहीं चुना था। अब उन्हें अपने कर्ज चुकाने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। रिपेमेंट पर कोई भी डिफ़ॉल्ट ना केवल इंटरेस्ट और पेनल्टी के मामले में खर्च बढ़ा देते हैं, बल्कि किसी की क्रेडिट हिस्ट्री को नकारात्मक रूप से प्रभावित करते हैं। इससे भविष्य में मिलने वाले लोन में दिक्कतें आती हैं जो भविष्य की साख को कम कर सकता है, मतलब आपके फ्यूचर क्रेडिट वर्थनेस को कम कर सकता है, मतलब आपका सिबिल ख़राब कर सकता है। दिसंबर 2020 में समाप्त हो गया था समय। चूँकि पिछले moratorium के लिए आवेदन करने का समय दिसंबर 2020 में समाप्त हो गया था, तो जो लोग जिनको लेट पता चला थे कहीं अप्लाई नहीं कर पाए थे, इसलिए इन कर्जदारों के पास उस moratorium का लाभ उठाने का कोई विकल्प नहीं बचा था। रिजर्व बैंक द्वारा घोषित नए moratorium से उन्हें बड़ी राहत मिलेगी क्योंकि वे अब दूसरे moratorium का लाभ उठा सकते हैं। अब सवाल ले लेते हैं, मैं लोन भरने में डिफ़ॉल्ट हो गया तो क्या फ़ायदा मिलेगा? तो दोस्तों आपका सवाल है, इसका जवाब है नहीं। ध्यान रखें कि moratorium का फ़ायदा आपको तभी मिलेगा जब इकतीस मार्च 2021 तक लोन चुकाने में आपने कोई डिफ़ॉल्ट नहीं किया है, मतलब आपका एनपीए नहीं हो रखा है अकाउंट। इससे पहले के loan moratorium में फेज़ एक, एक फेज़ वन में एक मार्च 2020 से 30 मई 2020 तक तीन महीने के moratorium का विकल्प चुनने की अनुमति दी गई थी। बाद में इसे तीन महीने बढ़ाकर इकतीस अगस्त 2020 कर दिया गया। दो साल के लिए बढ़ाया गया है समय। रिजर्व बैंक ने रिस्ट्रक्चरिंग के तहत moratorium को दो साल तक बढ़ाया है। यदि आपने 2020 में moratorium का विकल्प चुना है तो आप एक नया moratorium प्राप्त करने के पात्र होंगे, जिसके तहत आपके शेष अवधि को दो साल तक बढ़ाया जा सकता है। बैंक चाहे तो समय बढ़ा सकता है। जिन्होंने रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 1.0 के तहत अपने लोन के रिस्ट्रक्चरिंग का लाभ उठाया है, साथ ही जहां रिजोल्यूशन प्लान में दो वर्ष से कम की moratorium की अनुमति है, बैंक को moratorium की अवधि बढ़ाने और या बची हुई अवधि को कुल दो वर्ष तक बढ़ाने तक ऐसी योजनाओं को संशोधित करने के लिए इस विंडो का उपयोग करने की अनुमति दी जा रही है, जबकि बाकी सभी शर्तें हैं जो पहले की तरह रहेंगी। नए moratorium करने के लिए अंतिम तारीख क्या होगी? भारतीय रिजर्व बैंक ने कर्जदारों को 30 सितंबर 2021 तक का समय दिया है ताकि वे लोन के रिस्ट्रक्चरिंग के लिए बैंक से संपर्क कर सकें। एक बार जब आप नए moratorium के लिए आवेदन कर सकते हैं तो बैंक को सभी शर्तें को पूरा करने पर 90 दिन के भीतर आपके लिए moratorium को लागू करना होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें। आज दोस्तों इतना ही। Thank you so much, bye bye.